साश्रीकाल, हाई एवरिवन, वेलकम टू डेजी रोजी पंजाबी किचन आज असी बनावांगे बांटी बार जिसनू बनाना बहुत ही असान है अथे खान वीच बहुत ज्यादा टेस्टी हन चलो इसनू देख दे हां की कि में बनाना है बंटी बार बनान दे लई, असी लवांगे एक नौन स्टिक पैन या तुसी कोई भी नौन स्टिक कड़ाई ले सकते हो उस वीच असी लवांगे तीन चुथाई कप दुद दुद तुसी कोई भी ले सकते हो हून नाल ही इस वीच पावांगे अद्दा कप चीनी मैं इसनू measuring cup दे नल नाप के लिया है अगर आप दे कोल measuring cup नहीं है ता कोई गल नहीं आप कोई भी cup ले सकते हो उससे दे हिसाब नल सारे ingredients ले सकते हो या कोई भी कारविज कोली है तो वह भी ले सकते हो एथे देखो दुद नू उबाल आ गया है मैं इसनू चंगी तरह mix कर लेया है हून मैं एथे 1 4th cup दुद होर पाया है यानि टोटल मैं 1 cup दुद लेया है weight वीच 200 ml है मेरे cup दा size 200 ml है तुसी कोई भी कोली या कोई भी cup ले सकते हो इससे काप नल नाप के मैं desiccated coconut लेया है सवा cup मैं desiccated coconut लेया है जिसनू नारियल दा चूरा भी कहन दे हन सुका नारियल दा चूरा जो मार्किट तो बड़ी असानी नाल मिल जानदा है दुद वीच पावांगे ते चंगी तरह mix कर लवांगे हून इसनू ओदो तक पकावांगे ज़द तक इस वीच moisture खतम ना हो जाए दुद है चंगी तरह सूक ना जाए गैस दा फ्लेम असी हाई ही रखांगे इसनू लगा तार चलंदे जावांगे आप चाहो ता इसनू मीडियम फ्लेम ते भी पका सकदे हो इत्थे देखो दुद नू काफी हाद तक उबाल आ गया है पर असी इसनू होर पकाना है ज़द तक एक डोज या नहीं हो जन्दा ताद तक इसनू पकावांगे सारे इंग्रीडियंट सी लिस्ट में डिस्क्रिप्शन बॉक्स दे विच दित्ती है आप चेक कर सकदे हो दुद काफी हाद तक सुक गया है इसनू इक डोज या बनाना है लगा तार इसनू चलन दे जावांगे जद तक एक पूरी तरह दुद विच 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 न जाए दुद पूरी तरह सुक गया है ते एक डोज या त्यार हो गया है डोज बिल्कुल त्यार हो गई है हून असी इसनू ठंडा करन लई एक प्लेट दे विच गड़ांगे जे तुसी चाहो ता इसनू फ्रीज विच ठंडा करन लई रख सकदे हो डोज नू बिल्कुल ठंडा कर लेया है मिक्स्चर बिल्कुल ठंडा हो गया है उन हाथ नाल इसनू रोल करांगे ते उपर तो हलका हलका प्रेस करांगे, साइडा तो भी इसनू हलका हलका प्रेस करांगे, उत्तों फिंगर देनाल इसनू प्रेस करांगे, इसे शेप वीच असी सारे बार्ज नू तियार करांगे, साइडा तो हलका हलका प्रेस करांगे, उपर तो हलका हलका प्रेस करांगे, इस तरह असी सारे बार्ज नू तियार करांगे इस नू शेप देना किन्न असान है इस चौकलेट नू बनान लई सानू किसे भी मोल्ड दी जरूरत नहीं है इसे तरह असी सारे बार्ज नू तियार करांगे इस नू किसी भी चीज उत्ते यहां किसी प्लेट उत्ते यहां किसी चॉपिंग बोर्ड दे उत्ते शेप दे के रख दे जावागे सारे बार्ज नो असी त्यार कर लेया है हुन इक कंटे लई इस नो किसी प्लेट विच पाके फ्रीज विच रखांगे ताकि यह चंगी तरह सेट हो जान मैं इक बरतन विच पानी गरम कीता है पानी बहुत ज़्यादा गरम होना चाहिदा है हुन इस उत्ते चॉपिंग वाल बाउल रखांगे ते मेल्ट करांगे मैं डेट ग्राम मिल्क कंबाउंड चॉपिंग लई है इसनू छोटे छोटे टुकड़ें विच कट्या है इसनू मेल्ट करांगे इसनू टकना नहीं है क्योंकि टकन दे नाल इस विच पानी गिरेगा जिस नाल चॉकलेट खराब हो जाएगी ऐ देखो चॉकलेट मेल्ट होनी शुरू हो गई है आप चाहो ता इसनू माइक्रोवेव विच भी मेल्ट कर सकते हो माइक्रोवेव विच इसनू 80 डिग्री पावर ते 20 सेकिंड दे गैप नाल गरम कर सकते हो लगातार इसनू गरम नहीं करना नहीं ता चॉकलेट जल जाएगी 20-20 सेकेंड दे गया अपनाल इसनू गरम कर सकते हो 20 सेकेंड बाद microwave चोंग कड़ो दोबारा तो फिर microwave वीच इसनू 20 सेकेंड तक गरम कर लवो बार्ज नू असी एक कंटे लई फ्रीज वीच रख्या सी एक कंटे बाद बार्ज बिल्कुल सेट हो गई हन चोकलेट पूरी तरह मेल्ट हो गई है इसनू गरम बर्तन तो हटावाँगे इसनू चंगी तरह मिक्स कराँगे ते इसनू रूम टेंपरेचर तक लेआवाँगे हलकी जही गुनगनी होनी चाहिदी है बहुत ज़्यादा गरम चोकलेट वीच कोकोनट दी बार्ज ना पाना नहीं ता इससे वीच मेल्ट हो जाएगी चोकलेट नू पूरी तरह ठंडा जुकरना जरूरी है हलका गुनगना होना चाहिदा है हुन बार्ज वीच चंगी तरह सेट हो गए हन हुन एक बार लवांगे चोकलेट दे वीच चंगी तरह डिप करांगे चंगी तरह कोट कर लवांगे फिर इसनू कांटे दी मदद नाल बाहर निकालांगे ते किसे वी प्लेट या फिर चॉपिंग बोर्ड दे उत्ते फॉयल पेपर या फिर बटर पेपर लगावाँगे ते उस उत्ते रख दे जावाँगे जिस तरह की तुसी देख रहे हो सारे बार्ज नू असी इसे तरीके दे नाल तियार करांगे चॉकलेट दे विच डिप करांगे उसनू पचंगी तरह कोट करांगे ते कांटे दी मदद दे नाल उसनू निकालांगे ते फॉयल पेपर ते रख दे जावाँगे सारे बार्ज नो असी त्यार कर लिया है उनसी सारे बार्ज नो दस मिनट लई फ्रीजर विच रखांगे ताकि ये जंगी तरह सेट हो जान दस मिनट बाद फ्रीजर विचो बार्ज नो कड लिया है तुसी देख रहे हो कि किन्नी वदिया तरह त्यार होए हन बार्ज इस नाल जो एक्स्ट्रा चॉकलेट सी उसनो निकाल दिता है ते बिलकुर फिनिशिंग दिती है आप वी जरूर बना के देखना बॉंटी बॉर आप जरूर पसांद आई होएगी मेरी ये बॉंटी बॉर दी रेसेपी ते मैं नू फीड़ बैक जरूर देना कि आप दे बॉंटी बॉर के हो जे बने हन अगर आपनू मेरी ये वीडियो पसांद आई होए ता लाइक ते शेर जरूर करना चैनल नो सब्सक्राइब जरूर करना तो आप जरूर बना के देखना बहुत ही सिंपल ते इजी रेसेपी है आपनों जरूर पसंद आएगी